मैं Sujeet Kumar advance Excel training centre IPT Excel school से स्वागत करता हूं हमारे इस ऑनलाइन क्लासेस में। तो दोस्तों, ये जो वीडियो आप देखने जा रहे हैं हमारी ऑनलाइन लाइव क्लासेस की वीडियोज हैं और हम कैसे लाइव क्लास कंडक्ट करते हैं वो देख लीजिए। तो हमने एक जूम ऐप है हमारे पास, इस जूम ऐप को मैंने यहाँ पे न्यू मीटिंग पे क्लिक किया और उसके बाद इसकी जो ये मीटिंग आईडी है, ये मीटिंग आईडी मैंने भेज दी। हमारे मिस्टर आदिल अहमद जी एक हैं जो कि अभी ज्वाइन करेंगे, 8:45 का बैच था उनका, और ये ज्वाइन करेंगे। तो इस तरह की हमारी जो लाइव क्लासेस कंडक्ट होती है, हर एक क्लास को हम डेली बेसिस पे कंडक्ट करते हैं, 1 to 1 और ग्रुप में भी होता है, लाइव इंटरैक्टिव 1 to 1 batch में आप अपने सारे क्वेश्चन के आंसरिंग कर सकते हैं लाइव। तो इस तरह की हम क्लासेस देते हैं, ऐसी क्लासेस आप भी ले सकते हैं। तो डेली बेसिस में ऐसी मैं 20 से 25 रिकॉर्डिंग अपलोड करता हूं और मेरा ये जो 2019 के बाद का जो लक्ष्य है कि इस पर 5000 वीडियो डालना। अभी तक मेरे पास तकरीबन 2000 वीडियो से ऊपर, 2500 से ऊपर वीडियो डल गई है। 5000 वीडियो का लक्ष्य करना है, मतलब कि 5000 नए टॉपिक्स मैं यहाँ पे अपलोड करने वाला हूँ। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी टॉपिक आपका मिसिंग ना हो एडवांस Excel और MIS से रिलेटेड। तो फटाफट आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और क्लासेस जो होगी वो होगी ऑनलाइन, अगर लेना चाहते हो तो भी आप ले सकते हैं। Hello Adil ji, good morning.
Good morning sir.
अच्छा, मैंने स्क्रीन शेयर कर दिया है और मैंने रिकॉर्डिंग की परमिशन भी दे दी है। नहीं, आप तो सेलफोन से ज्वाइन करते हैं ना। ओके, तो लास्ट टाइम में हमने होम मेनू बार को कंप्लीट किया था।
हाँ
आज हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं होम, नहीं, लास्ट टाइम हमने फाइल मेनू बार को कंप्लीट किया था, आज हम होम मेनू बार डिस्कस करने जा रहे हैं और मैंने सेशन को रिकॉर्ड कर लिया है और चलिए स्टार्ट करते हैं।
जी। फाइल को, हाँ फाइल को कर लेते हैं।
तो बेसिकली होम मेनू बार का सबसे पहला टॉपिक है क्लिपबोर्ड। तो एक क्लिपबोर्ड का जो टॉपिक है, ये टॉपिक हम आपके साथ कंडक्ट करने जा रहे हैं अभी क्लासेस में। तो मैं यहाँ पे नेम, रोल एंड मार्क्स कुछ एक छोटा सा data बना रहा हूँ। छोटा data पे क्या होता है कि फर्क आपको जल्दी दिखता है।
हम्म।
कुछ नेम के सीक्वेंस हमको दिखा देते हैं, क्योंकि बड़े data पे कंफ्यूजन क्या होता है कि आपको समझ में आता है कि भाई आखिर हुआ क्या, वो समझ में टाइम लग जाता है। इसलिए एग्जाम्पल को मैं छोटे data पे ही बताता हूँ। और कुछ ऐसे सैंपल data बनाने के लिए मैं हमेशा रैंड बिटवीन फॉर्मूले का यूज करता हूँ। तो आप देखिए कंफ्यूज मत होइएगा। रैंड बिटवीन फॉर्मूला का काम होता है कि दो नंबर के बीच में से किसी भी एक रैंडम नंबर को शो करना। यहाँ पे वो शो करता भी है।
मान लीजिए अब मैं इसको अब कॉपी करता हूँ, कॉपी करने के बाद करता हूँ, जैसे मान लीजिए यहाँ ही पेस्ट किया, तो पेस्ट करते ही क्या होगा, आप देखेंगे कि यहाँ पे आपका जैसा data था वैसा ही आ गया।
हुँ, हुँ।
अब देखेंगे सर नंबर चेंज है, तो जब भी ये आपका जो रैंड बिटवीन का फॉर्मूला है, जब भी आप डबल क्लिक करेंगे तो अपने आप को अपडेट कर लेता है, या फिर कहीं कुछ भी इवेंट होगा अपने आप को अपडेट कर लेता है, तो इसको इग्नोर कीजिए। तो मेन मोटिव हमारा है कि पेस्ट, हम कॉपी पेस्ट जब करते हैं तो जैसा data है उसी data को पेस्ट करता है, लेकिन हम चाहते हैं
हुँ, हुँ,
इस पर्टिकुलर पार्ट में से किसी एक पर्टिकुलर पार्ट को पेस्ट करना, पूरी data को पेस्ट नहीं, एक छोटा सा data को, छोटे से पार्ट को पेस्ट करना। जैसे कि मैं चाहता हूं कि इसकी फॉर्मूला पेस्ट हो जाए, तो मैं इस पर राइट क्लिक करूंगा, पेस्ट स्पेशल, और इस पे मैं करूंगा फॉर्मूला एंड ओके।
हुँ,
अब देखिए ना इसका बॉर्डर आया है, ना इसकी कलर आई है, ना इसका कुछ भी नहीं आया है, सब सिर्फ आया है तो इसकी फॉर्मूला। अब कुछ बच्चे क्वेश्चन करते हैं कि सर यहाँ नेम में तो कोई फॉर्मूला नहीं है, फिर क्यों आया? फॉर्मूला का मतलब हुआ जो फॉर्मूला बार में विजुअल है,
हुँ, हुँ,
फॉर्मूला विजुअल तो फॉर्मूला आएगा, टेक्स्ट विजुअल टेक्स्ट आएगा, और फॉर्मूला है तो फॉर्मूला आएगा, बट वगैरह नहीं आएगा।
हुँ,
अब कुछ लोग कहते हैं कि मुझे फॉर्मूला नहीं, मुझे कंटेंट चाहिए, मतलब कि जो वैल्यू है वो वैल्यू चाहिए। जैसे 58 है तो ये नॉर्मल 58 टाइप के वो आना चाहिए, न कि 58 का फॉर्मूला आना चाहिए।
हुँ,
इसमें हम इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पे पेस्ट स्पेशल, और पेस्ट स्पेशल में हमारे साथ पेस्ट एज ए वैल्यू है, पेस्ट एज ए वैल्यू इसको ले लेते हैं। ओके, तो पेस्ट एज तो आपको यहाँ पे आ गया, क्लियर है सर?
जी, जी, जी।
अब इसमें एक चीज और आती है बात कि हमने कॉपी करके तो कहीं और पेस्ट किया, बट बात है फॉर्मूला को रिमूव करने की। जैसे कि ये फॉर्मूला आपको दिख रहा है, मुझे इसको रिमूव करना है। हम करके कहीं और वैल्यू पेस्ट करेंगे तो फॉर्मूला रिमूव होके पेस्ट तो होगा, बट मैं उसी लोकेशन पर कॉपी कर पेस्ट एज ए वैल्यू करना चाहता है।
हुँ,
हम कॉपी करेंगे और उसी के ऊपर पेस्ट एज ए वैल्यू कर देंगे तो हमारा फॉर्मूला रिमूव हो जाएगा।
जी,
क्लियर है?
जी, जी।
अब ये चीज हो गई। अब दूसरी चीज, ये तो चीज होगी समझ में आ गई, लेकिन मैं चाहता हूं कि मेरा ये जो फॉर्मूला है इसका क्या यूज है, मतलब पेस्ट वैल्यू का और क्या यूज है।
हाँ।
तो आप अपने office में जब रिपोर्ट बनाते हैं तो एक data होती है और दूसरे शीट पे आपका data ये होता है, मतलब कि रिपोर्ट होता है।
हुँ, हुँ, जी।
जैसे कि आपके सामने एक रिपोर्ट खुला हुआ है, ये आपका ये टीम परफॉर्मेंस इससे कनेक्टेड है।
रिपोर्ट।
तो अब मुझे ये फाइल आपको मेल करनी है।
हुँ।
अगर मैं फाइल आपको मेल करता हूं तो कैसे मेल करूंगा? मैंने करूंगा तो मुझे फाइल में data नहीं मेल करना है, विदाउट data मेल करना है, समझ गए?
हुँ, हुँ।
मुझे सिर्फ ये रिपोर्ट आपको मेल करना है, यूरोप का जो रिपोर्ट है मुझे रिपोर्ट मेल करना है। तो जनरली हम लोग क्या करते हैं, यहाँ करते हैं मूव एंड कॉपी, और यहाँ क्रिएट कॉपी और एक नई वर्कबुक ले लेते हैं। यहाँ पे आ गया,
हुँ, हुँ।
ये भी अभी पूरा data दिखा रहा है क्योंकि मेरा जो फाइल है, ओरिजिनल फाइल है, वो ओपन है।
हुँ, हुँ। जी।
मैं फाइल क्लोज कर दूं फिर भी आपको दिखाएगा, लेकिन मैं आपको फाइल मेल करूंगा तो ये आपको नहीं दिखेगा क्योंकि इसका जो ओरिजिनल फाइल है वो ओरिजिनल फाइल आपके पास नहीं होगा,
हुँ, हुँ।
समझ गए? और ये जो फॉर्मूला है ये फॉर्मूला आपका वर्क नहीं करेगा।
हाँ। जी।
तो मुझे सारे फॉर्मूले रिमूव करें। आपका फॉर्मूला क्या है, कुछ फॉर्मूला यहाँ है, कुछ फॉर्मूला यहाँ है, कुछ नीचे है, जगह जगह पे फॉर्मूला डला हुआ है।
हुँ।
तो मैं एक एक करके कॉपी पेस्ट नहीं करूंगा, मैं यहाँ ए और 1 के बीच में जो ट्रायंगल होता है इसी के ऊपर क्लिक करूंगा और कॉपी करूंगा और राइट क्लिक पेस्ट स्पेशल और इसमें पेस्ट एज ए वैल्यू कर दूंगा।
हुँ। हुँ।
अब देखिए सारा फॉर्मूला का रिजल्ट हट गया।
हुँ, हुँ।
अब मैं फाइल सेव करके आप किसी को भी मेल कर सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।
सही, ठीक।
तो पेस्ट एज ए वैल्यू का इस्तेमाल इसी चीजों के लिए किया जाता है।
ठीक।
उसके बाद बात आती है पेस्ट एज ए फॉर्मेट। जैसे अभी आपने रिपोर्ट देखा, उसकी आप मान फॉर्मेट ही चाहिए आपको सिर्फ, तो उसमें आप राइट क्लिक करेंगे पेस्ट स्पेशल, और पेस्ट स्पेशल में यहाँ पे करेंगे पेस्ट एज ए फॉर्मेट, ये आपका सिर्फ फॉर्मेट पेस्ट करेगा।
हुँ।
ऐसे टाइप कमेंट्स, पहले कमेंट्स के बारे में क्या होता है, राइट क्लिक, आप यहाँ पे न्यू कमेंट पे क्लिक करेंगे, या आपके पास इंसर्ट कमेंट होगा उस पर क्लिक करेंगे, तो इससे रिलेटेड कोई एडिशनल information दे सकते हैं। जैसे मैंने दे दिया कि this is final marks, right.
अब कर्सर रखेगा तो इसको information मिल जाएगी।
हुँ, हुँ।
अब मुझे सिर्फ यही information यहाँ पे पेस्ट करनी, ना इसकी फॉर्मूला, ना इसकी फॉर्मेटिंग, ना इसका data, ओनली फॉर कमेंट्स। तो राइट करेंगे, पेस्ट स्पेशल में जाएंगे और यहाँ पे आपको दिखेगा कमेंट्स, सिर्फ कमेंट को पेस्ट होगा, ठीक है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
दूसरा, अगर मैं इस data को कॉपी करता हूं और कॉपी करने के बाद मान लीजिए मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूं, यहाँ पे पेस्ट करते समय आप यहाँ देखेंगे, ये तो चल ठीक है, एक होता है all aspect border. All aspect border में क्या होगा कि इसकी सब कुछ आएगा बट बॉर्डर नहीं आएगा। तो आप देखिए इसका बॉर्डर नहीं है, बाकी सब आया बट क्या नहीं आया, तो इसका बॉर्डर नहीं आया।
हुँ, हुँ। जी।
अब इसमें एक चीज और भी है, जैसे कि मैं इसको मतलब हम लोग क्या करते हैं, अभी आपने मेरी रिपोर्ट देखी होगी, अभी रिपोर्ट जैसे इसमें क्या है, जिस तरह से कॉलम को थोड़ा सा छोटा किया गया है ना।
हुँ।
मान लीजिए मैं इस पूरी रिपोर्ट को कॉपी करूँ और अपने सीट के ऊपर मैं पेस्ट कर दूँ, तो पूरी सीट को कॉपी किया तो आ गया। अब यहाँ पे मैं अगर एक data आ गया, लेकिन मैं एक पर्टिकुलर data को कॉपी पेस्ट करता हूँ, इसी को मान लीजिए इसको कॉपी किया। अब देखिए अजीब हो गया ना सर,
हुँ, हुँ।
क्यों हो गया अजीब? अजीब इसलिए हुआ कि इसमें कॉलम की जो साइज थी वो साइज को पेस्ट नहीं किया, बट पूरी सीट हमने कॉपी पेस्ट की तो पूरी की पूरी data जैसा था वैसा ही आ गया। लेकिन ये भी आपका लेटेस्ट वर्जन में होता है, आप 2007 या 13 16 में करेंगे तो I think नहीं होगा।
ओके।
तो यहाँ पे हम राइट क्लिक करते हैं और जाते हैं पेस्ट स्पेशल में, ठीक है। पेस्ट स्पेशल यहाँ पे हम आते हैं और हम देते हैं फॉर्मूला, सॉरी फॉर्मूला नहीं, कॉलम विड्थ हम करते हैं, कॉलम विड्थ,
जी। जी।
ठीक है। तो कॉलम विड्थ क्या करता है? कॉलम विड्थ का काम है कि जस्ट कॉलम की विड्थ को पेश करना। जैसे यहाँ पे मैं इसको छोटा कर देता हूँ, मैं इसको कॉपी किया, कॉपी करने के बाद मान लीजिए मैं इसको यहाँ पेस्ट करता हूँ, तो इस पे हम पेस्ट स्पेशल में हम यहाँ कॉलम विड्थ करेंगे, कॉलम का विड्थ आएगा, data नहीं आएगा। मतलब कि पेस्ट स्पेशल करते समय कॉलम विड्थ करते तो सिर्फ उसका विड्थ आता है, data के लिए आपको नॉर्मल पेस्ट करिए आप पहले से।
हम्म।
या फिर आपके पास अगर राइट क्लिक करते हैं और आपके पास ऑलरेडी यहाँ पे देखिए, या फिर 2013, 16, 19 मिलेगा, तो कॉलम विड्थ दिख रहा है ना, कीप सोर्स कॉलम विड्थ, दोनों आएगा।
हम्म। हम्म। ठीक।
इसका इस्तेमाल आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो अगला हम बात करते हैं कि आपके data में डेट तो होता ही होगा,
ओके। हाँ।
टाइम होता होगा। जैसे आज का डेट हम यहाँ पे डाल दिए, इसके ऊपर आपने फॉर्मेटिंग वगैरह भी कर किया हुआ है। अब मुझे डेट चाहिए without any formatting and formula, तो जनरली हम लोग फॉर्मूला या वैल्यू कर देते हैं,
हम्म।
फिर नंबर आता है। अब यहाँ पे दो चीज समझते हैं कि आखिर नंबर है क्या और क्यों है, ऐसा आया क्यों।
हम्म। हम्म।
तो आपको पता है नंबर क्या है?
बाय डिफॉल्ट डेट 1990 से ऐसे कुछ लेता है ना, उसके हिसाब से उतने दिन के हिसाब से लेता है।
ये नंबर है आपका, ये नंबर है आपका number of days from the computer calendar to enter date.
हम्म।
आपकी Computer कैलेंडर स्टार्ट हुई है 1 1 जैन 1900 से। इसको प्रूव करने के लिए आप जो है अपनी कैलेंडर को, इसकी कैलेंडर को चेक कर सकते हैं, पहले का डेट नहीं आएगा। इसी एक चीज और पता चलता है कि अगर आपने डेट डाला कि 10 जैन 1895 कर दिया तो this is not a date. इस पर अगर मैं किसी तरह की मैथमेटिकल कैलकुलेशन कर रहा हूं तो नहीं होगा, क्योंकि system इसको डेट रिकॉग्नाइज नहीं कर रहा है, टेक्स्ट रिकॉग्नाइज कर रहा है। ठीक है।
हम्म।
दूसरा, ये नंबर ऑफ डेज है, ये कैसे पता चलेगा? जैसे मैंने 1 डाला मतलब कि एक दिन, तो ये आपका आ गया 1/1/1900। मैंने 31 दिन डाला, 31 जनवरी आ गया। मैं जैसे आप डालूंगा तो मंथ चेंज हो रहा है, ठीक है
हम्म। हम्म।
सर। मैं यहाँ पे 367 देता हूं तो ईयर चेंज हो गया, क्योंकि ईयर चेंज होना ही है ना।
हम्म।
वैसे मैं 43,101 दिन दे देता हूं तो क्या हो जाता है, मेरी आज की डेट चली आती है।
जी, सही है।
ठीक है।
जी।
अब इसमें अब एक ये होगी, इसमें बात आती है कि ऐसा हुआ क्यों, प्रोग्रामर ने ऐसा किया क्यों। जैसे कि system का एक कहता है कि अगर आप किसी भी नंबर अगर टेक्स्ट देते हैं तो इस पे आप किसी मैथमेटिकल कैलकुलेशन को नहीं कर सकते।
हम्म।
लेकिन मैं यहाँ पे 12 दिसंबर 2019 डाल दूं और इसके ऊपर मैं किसी भी तरह की information दे सकता हूँ, सॉरी कैलकुलेशन कर सकता हूँ। इसमें हुआ कि अगर मैं इसमें मान लीजिए कि इसको अगर हम जनरल फॉर्मेट में करते हैं तो आपका 43,811 हुआ, और इस पे अगर हम जनरल फॉर्मेट करते हैं तो 43,821 है। मतलब कि इसने जो प्लस किया वो किसी डेट में नहीं किया, एक नंबर में किया, ठीक है ना। तो जब आप डेट का फॉर्मेट इस पे लगाते हैं, डेट का फॉर्मेट का काम है कि 43,801 को महीने महीने और डेट्स के हिसाब से टाइम में कन्वर्ट कर लेना, ठीक है।
हम्म।
और जब हम पेस्ट एज ए वैल्यू करते हैं तो पेस्ट एज ए वैल्यू का काम है रिमूव ऑल फॉर्मेट्स, और डेट भी एक तरह का फॉर्मेट है तो उसको भी रिमूव कर देता है। लेकिन मुझे पेस्ट करते समय और किसी भी तरह का फॉर्मेट्स की जरूरत नहीं है, सिर्फ मुझे जरूरत है तो इसकी डेट की फॉर्मेट की। उस समय पेस्ट करते समय आप एक चीज का ध्यान रखेंगे कि आप यहाँ पे formula as a number format या value as a number format का इस्तेमाल करेंगे। तो क्या होगा कि आपको कोई भी फॉर्मेटिंग नहीं आएगा, लेकिन आपका नंबर की जो फॉर्मेटिंग है, नंबर की फॉर्मेटिंग कौन कौन होती है, number, currency, date, time, percentage, decimal formatting आएगी, बाकी कोई फॉर्मेटिंग नहीं आएगा।
हम्म।
कोई डाउट इसमें?
हाँ, एक है, आपने जैसे स्पेशल के टाइम पे बताया था विड्थ वाला, राइट?
हाँ,
बेस विथ विड्थ वाला, कॉलम विड्थ।
तो उसमें क्या प्रॉब्लम बताइए। आप कॉपी करेंगे, अगर पेस्ट स्पेशल के थ्रू जाते हैं तो कॉलम विड्थ करेंगे और उसके बाद फिर नॉर्मल पेस्ट करेंगे, क्योंकि पेस्ट करते समय आपका कॉलम विड्थ नहीं आता है।
हाँ, इसमें सिर्फ विड्थ ले रहा है ना, अगर वैल्यू। हाँ, तो मैं क्या, हाँ विड्थ आ रहा है लेकिन अपने को फॉर्मूला नहीं, सिर्फ डायरेक्ट वैल्यू चाहिए एज it is, तो वैसे नहीं हो पाएगा, ऐसे कुछ है?
नहीं, जब इसको पेस्ट आप कर, आपको क्या चाहिए, आप चाहते हैं कि वैल्यू चाहिए सिर्फ, तो आप करना पड़ेगा आपको एक बार paste as a column width करना होगा और दूसरे बार यहाँ पेस्ट एज ए वैल्यू करना होगा।
Considering width plus special value रहना चाहिए। हाँ, वैल्यू जो मैच। हाँ, अच्छा, उसी को फिर कॉपी पेस्ट करके वैल्यूज कर लें।
हाँ हाँ, 2 टाइम्स, ठीक है।
ठीक है।
और कोई डाउट?
नहीं सर।
चलिए आगे बढ़े,
जी।
चलिए आगे बढ़ते हैं इसमें।
अब अगला टॉपिक है, अगले टॉपिक पे आपको दूंगा रिसर्च, ठीक है।
कौन-सा?
पे आपको मिलेगा रिसर्च।
रिसर्च।
जैसे कि यहाँ पे हमने 20 लिखा और यहाँ पे हमने 30 लिखा, ठीक है ना सर। अब 30 कॉपी किया और 20 के ऊपर पेस्ट स्पेशल में हमने पेस्ट वैल्यू या नॉर्मल पेस्ट कुछ भी कर दिया, तो क्या होगा, 20 रिप्लेस बाय 30, ठीक
हुँ। हुँ, हुँ।
है। लेकिन हम पेस्ट स्पेशल में गए और पेस्ट स्पेशल में जाने के बाद हमने यहाँ पे ऑपरेशंस में दे दिया ऐड।
हुँ, हुँ।
अब क्या होगा कि 30 30 को रिप्लेस नहीं करेगा, कैलकुलेट करेगा।
हुँ, हुँ।
मतलब कि जहां से आप कॉपी कर रहे हैं और जहां पे पेस्ट कर रहे हैं, उन दोनों बीच के वैल्यू में मैथमेटिकल ऑपरेशन होगा। कौन सी, जो आप सेलेक्ट करें। इसमें ऐड सेलेक्ट किया तो अब यहाँ पे रिजल्ट 90 होगा, सब्ट्रैक्ट करूंगा तो 30 होगा, मल्टीप्लाई करूंगा तो 1800 होगा, डिवाइड करूंगा तो 2 होगा।
हुँ। हुँ।
क्लियर है?
ओके। जी।
लेकिन इसे ध्यान रखिएगा कि आप इसको टेक्स्ट में नहीं कर सकते। अब इसको मैं कॉपी करूं और इस पर मैं मल्टीप्लाई कर दूं तो पेस्ट क्या होगा,
नहीं होगा इसमें वैल्यू इसमें।
कुछ भी नहीं होगा, ठीक है।
जी।
डिवाइड कर दूं तो भी कुछ नहीं होगा।
और
तो आपकी परफॉर्मेंस, मैथमेटिकल परफॉर्मेंस आपकी होल्ड ही नहीं होगी। हाँ, लेकिन अगर मैंने इसको जीरो कर दिया एंड then मैं इसको पेस्ट स्पेशल डिवाइड करता हूं तो we get the error divide zero,
और हुँ, हुँ। जी, जी।
क्योंकि मैथमेटिकल कैलकुलेशन परफॉर्म हुई बट रिजल्ट जीरो आया, एरर आया।
ओके।
समझ गए?
जी।
अब आपका काम क्या है, इस पे रिसर्च करना और इसके मुझे तकरीबन 3 एग्जाम्पल देना, 3 एग्जाम्पल जो सुटेबल एग्जाम्पल हो जिससे हमारा कुछ काम आसान हो।
हुँ। हुँ।
इन 3 को आप अपने office या आप अपने किसी जो कुछ भी चीजों के office में आप यूटिलाइज करोगे कि मैं इसका क्या बेनिफिट उठाऊंगा, क्योंकि ट्रेनिंग का अगला पड़ाव होता है यूटिलाइजेशन। मतलब कि जो आप सीखते हो उसको अपने कंपनी में, अपने office में, अपने वर्क एनवायरनमेंट में यूटिलाइज करो, उसकी जगह निकालो कि इसको किस जगह फिट कर सकता हूं मैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
समझ गए?
हाँ हाँ।
लर्निंग का लास्ट स्टेप यही आता है। लर्निंग के पहले आप जानो, समझो, प्रैक्टिस करो, उसके नए नए आइडिया को ढूंढो और फिर उसको अपने वर्क एनवायरनमेंट में यूटिलाइज करो।
ओके। हम्म। हम्म। हम्म।
तो अभी आपने सीखा, इसकी आप प्रैक्टिस करोगे
हम्म।
और फिर इसको रिसर्च करोगे, इसके नए नए तरीका ढूंढोगे और फिर इसको अपने ऑफिशियल में इम्प्लीमेंट करोगे।
हम्म। अप्लाई। हम्म।
और ये चीज सिर्फ इसी का नहीं, हर एक ऑप्शन का करना है सर आपको।
ठीक।
और आपसे कोई इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा है तो मुझसे बोलिए कि सर आपने जो ये चीज बताया था मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि मैं office में इसको कहाँ यूज करूँ। Then I give some more example कि इसको कहाँ पे क्या करना है।
hmm. हम्म। ठीक।
ठीक है,
ओके।
ठीक है, तो इसको कीजिए। कोई डाउट है प्रीवियस क्लासेस से तो पूछ सकते हैं।
ठीक है।
ठीक है, चलिए
अब 3 एग्जांपल्स करने बोल रहे हैं ना अपने को ऐसे से।
अभी आपको करना है, करके दिखाइए, दीजिए मुझे। ठीक है,
ओके।
Okay bye.